जय हिंद मित्रों, मैं रोशन तिवारी अपने YouTube channel let's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूँ। आज हम लोग पेज नंबर कक्षा नौ का पेज नंबर सोलह का क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, देख के आप लोग नोट्स तैयार कर लीजिएगा और अधिक से अधिक याद करने का कोशिश कीजिएगा। पहला प्रश्न है, पदार्थ से आप क्या समझते हैं? एक या एक से अधिक शुद्ध तत्वों या यौगिकों से मिलकर बना मिश्रण पदार्थ कहलाता है। एक या एक से अधिक शुद्ध तत्वों या यौगिकों से मिलकर जो पदार्थ बनता है, मिश्रण बनता है, उसे पदार्थ कहते हैं। वे पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणुओं और परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं तथा सभी कणों की रासायनिक प्रकृति समान होती है, शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रणों में अंतर बतावे। समांगी मिश्रण का दिया हुआ है, समांगी मिश्रण का इसके संपूर्ण द्रव्यमान में समान संगठन होता है, यानी कि समांगी मिश्रण का जो होगा इसका मिश्रण, आप उसको देखिएगा तो समान रूप से मिला होता है। आप उसको देखकर स्पष्ट रूप से नहीं कह सकते हैं कि ये मिश्रण है। इसमें मिश्रण की विभिन्न अवयवों के बीच स्पष्ट पृथक्करण नहीं की सीमाएं नहीं होती है। उदाहरण के लिए नमक या चीनी का जलीय विलयन, ठीक है। विषमांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण का इसके संपूर्ण द्रव्यमान में समान संगठन नहीं होता है। इसमें मिश्रण के विभिन्न अवयवों के बीच स्पष्ट पृथक्करण की सीमाएं होती है। उदाहरण के लिए जल और रेत का मिश्रण, जल और रेत के मिश्रण को आप देखिएगा तो स्पष्ट रूप से आप देख लीजिएगा कि इसमें कुछ न कोई दूसरा तत्व मिला हुआ है, ठीक है। पेज नंबर 20, पेज नंबर 20 में भी पहला प्रश्न यही है, उदाहरण के साथ समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण में विभेद कीजिए, तो आपको पता ही है, इसको नोट कर लीजिएगा, याद कीजिएगा, ठीक है। आगे है प्रश्न दो, विलयन, निलंबन और कोलाइड, विलयन, निलंबन और कोलाइड एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जब हम लिखाए थे तो तभी भी इसको क्लियर कर चुके थे, ठीक है। देखिएगा, विलयन कणों का आकार अति सूक्ष्म होता है, ये पूर्णतः पारदर्शी होता है, ये विलयन समांगी होते हैं, इसके कण छन्ना पेपर से पार निकल जाते हैं, यानी कि इसके कण जो है वो छन्ना पेपर से जब आप इसको निकालिएगा तो आर पार हो जाएगा। निलंबन कणों का आकार मध्यम होता है, यानी कि विलयन से छोटा और कोलाइडिस विलयन से बड़ा होगा, कोलाइडी से छोटा होगा, ठीक है। ये पारदर्शी नहीं होते, ये विषमांगी होते हैं, यानी कि पूर्ण रूप से नहीं मिलते हैं। इसके कण को छन्ना छन्ना पेपर से जब इसको छानिएगा तो आर पार नहीं होगा, ठीक है। कोलाइडी कणों का आकार निलंबन से छोटा और विलयन से बड़ा होता है, ये पारभासी होते हैं, ये विषमांगी होते हैं, इनका कण छन्ना पेपर से पार पूर्णतः नहीं निकल पाते हैं, इसका पूर्णतः उसका निकल जाएगा लेकिन इसका पूर्णतः नहीं निकल पाएगा, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, एक संतृप्त विलयन, ठीक है, एक संतृप्त विलयन बनाने के लिए 36 ग्राम सोडियम क्लोराइड को 100 ग्राम जल में तीन सौ तिरानवे केल्विन पर घोला जाता है। इस तापमान पर इसकी सांद्रता क्या होगी? तो विलयन की सांद्रता बराबर होता है विलय की मात्रा बटे विलयन का द्रव्यमान गुना सौ। तो विलय विलय की मात्रा हो गया छत्तीस ग्राम और विलयन का द्रव्यमान हो गया एक सौ ग्राम जोड़ छत्तीस ग्राम गुने सौ कर दीजिएगा, फिर परसेंटेज के फॉर्मूला पे निकाल लीजिएगा, हो जाएगा छब्बीस दशमलव एक चार प्रतिशत, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 26 का क्वेश्चन आंसर देखेंगे। पेज नंबर 26 में पहला क्वेश्चन है, पेट्रोल और मिट्टी के तेल जो कि आपस में घुलनशील है कि मिश्रण को आप कैसे पृथक करेंगे? पेट्रोल और मिट्टी के तेल की का जो मिश्रण है ये मिल आपस में मिला हुआ है, इसको कैसे आप अलग कीजिएगा, ठीक है। पेट्रोल तथा मिट्टी के तेल के क्वथनांकों में 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक का अंतराल है, यानी कि दोनों का अंतर जो है 25 डिग्री सेल्सियस का है, ठीक है, क्वथनांक का अंतर, ठीक है। देखिए, दो घुनल घुलनशील द्रवों के मिश्रण को हम प्रभाजी आसवन विधि से पृथक कर सकते हैं। प्रभाजी आसवन विधि का इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में हम जरूर पढ़ाए थे आप लोगों को, वहाँ से एक बार देख लीजिएगा। प्रभाजी आसवन विधि द्रवों के अवयवों के क्वथनांकों में अंतर पर आधारित होता है। इस विधि में कम द्रव क्वथनांक वाला द्रव पहले वाष्पित होकर अलग हो जाता है और अधिक क्वथनांक वाला द्रव आसवन के पार्श्वकल में बच जाता है। यानी कि पेट्रोल और आ, मिट्टी का जो पेट्रोल और मिट्टी तेल का जो मिश्रण होगा उसमें जब इसको आप उष्मा की उपस्थिति में छोड़िएगा तो पेट्रोल का क्वथनांक कम होता है, वो वाष्पित हो जाएगा और मिट्टी तेल बच जाएगा, ठीक है। तो प्रभाजी आसवन विधि याद रखिएगा। प्रश्न दो है, पृथक करने के लिए सामान्य विधियों का नाम दें। यानी कि पृथक करने के लिए आप कौन सी विधि का प्रयोग कीजिएगा, तो वो देखिए, दही से मक्खन निकालने के लिए आप केंद्रीय विधि से, समुद्र जल से नमक निकालने के लिए वाष्पीकरण, समुद्र के जल को एक गड्ढे के पानी में, एक गड्ढे में जमा कर लिया जाता है और जल वाष्पित हो जाता है, नमक का अवशेष बच जाता है। नमक से कपूर अर्धपातन विधि से, उत्पातन विधि से निकाला जाएगा, ठीक है। ये पहले भी हम बता चुके हैं आप लोगों को इस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में। उसके बाद है क्रिस्टलीकरण विधि से किस प्रकार के मिश्रणों को पृथक किया जाता है। क्रिस्टलीकरण विधि से मिश्रणों को पृथक करने के लिए इसे जल की न्यूनतम मात्रा में घोलकर अशुद्धियों को छान लेते हैं। यानी कि क्रिस्टलीकरण विधि द्वारा जो है जल की मात्रा जब डालते हैं तो जो घोलनशील होता है वो मिल जाता है और उसके बाद क्या होता है तो अशुद्धि अशुद्धि जो है वो कुछ देर बाद छोड़ने के बैठ नीचे की ओर बैठ जाएगा। इसके पश्चात विलयन को छान छानक पत्र से ढक कर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया देते हैं। ठंडा होने के पश्चात पश्चात ठंडा होने के बाद होने पर हमें पदार्थ के क्रिस्टल प्राप्त हो जाते हैं। जब वो ठंडा हो जाएगा तो पदार्थ का क्रिस्टल क्या हो जाएगा, हमें प्राप्त हो जाएगा, ठीक है।
पेज नंबर 26 के बाद पेज, पेज नंबर 27 का question answer देखेंगे। पेज नंबर 27 में है, निम्न, निम्न को रासायनिक और भौतिक परिवर्तन में वर्गीकृत कीजिए। परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन। इसको वर्गीकृत करना है, जैसे दिया हुआ पेड़ का काटना, मक्खन, मक्खन का एक बर्तन में पिघलना, अलमारी में जंग लगना, जल का उबलकर वाष्प में बनना, विद्युत तरंग का जल में प्रवाहित होने तथा उसका हाइड्रोजन और ऑक्सी, ऑक्सीजन गैस में विघटित होना, जल में साधारण नमक का घुलना, फलों में सलाद, फलों से सलाद बनाना तथा लकड़ी के, लकड़ी और कागज़ का जलना। ठीक है, तो देखिए इसमें जो है रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत हो जाएगा अलमारी में जंग लगना, लोहा जो है वो ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेगा। विद्युत तरंग में जब विद्युत तरंग का जल में जब आप प्रवाहित कीजिएगा तो कैथोड और एनोड पर जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस मुक्त विघटित होता है। लकड़ी और कागज़ का जलना, ये सब रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आ जाता है। भौतिक परिवर्तन में हो जाएगा पेड़ का काटना, मक्खन का, मक्खन का एक बर्तन में पिघलना, जल का उबलकर वाष्प बनना, जल में साधारण नमक का घुलना और फलों से सलाद बनाना, ये सब भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, आगे है अपने आसपास की चीज़ों को शुद्ध पदार्थों या मिश्रण से अलग करने का प्रयत्न करें। जैसे शुद्ध पदार्थ हो गया, अपने आसपास के कुछ पदार्थों को देखिए, उसमें से पदार्थों या मिश्रण से अलग करने का प्रयत्न करें। जैसे शुद्ध पदार्थ हो गया ऑक्सीजन, सोना की अंगूठी, एल्युमिनियम, फ्लोराइड आदि। मिश्रण हो गया वायु, जल, नमक, पीतल, लकड़ी। इन सबको याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से आपसे प्रश्न कोई पूछ सकता है। ठीक है, तो अभ्यास के बीच के प्रश्न के लिए आज का यह वीडियो इतना ही है। अभ्यास का प्रश्न उत्तर एक नया दूसरा वीडियो बना के हम अपलोड कर देंगे, तो आप लोग नोट्स तैयार कर लीजिएगा, इसको अधिक से याद कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लिंक, वीडियो को लाइक कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।